आज कल फिर अपना जहां गया है तुसी के हिसाब से कब आज आए एक बार बीच में बोलता है हमको बीच में आ करके कह रहा था कि अपना पार्टी को कॉंग्रेस पार्टी में मर्च कर दो जो मर्दी बोलते रहे हैं हम लोगों कोई लेना देना नहीं नमस्कार मेरे नाम बीना है और आप आईवी टीवी देख रहे हैं बिहार में इन दिनों लगतार सियासत देज है बता दे कि चुनावे रणनितिक कार से राजनितिक कारिकरता बने अगर नतियस कुमार अपनी कूरसी भी चोड़ दे मुख्यमंतरी की और फिर भी प्रस्ताओ दे कि वो उनकी पार्टी में आए उनकी लिए काम करे तो वो नहीं जाएंगे अज इसको लेकर नतियस कुमार ने भी पलटवार करते वे ये कहा है कि प्रशान किसोर वीजेपी के एजेंट है इसके साथ ही नितिस कुमार ने ये कहा कि प्रशान किसोर तो कुछ दिन पहले तक ये कहते थे कि जद्यो पार्टी को कॉंग्रेस के साथ मिल जाना चाहिए जद्यो कवल है कॉंग्रेस में हो जाना चाहिए सुलीन देश कुमार ने प्रशांत कसों को लेकर क्या कुछ कहा है? कर रहा था कि अपना पार्टी को कॉंग्रेस पार्टी में मर्च कर दी हैं तो उसी के हिसाब से कर रहा है हम नहीं बूलाए थे अपने आया था मिले हैं क्या क्या बाप थी तब कुछ भी बोलता हम नहीं कुछ कहेंगे खाली आप लोग पूछ लिए इतना बता देंगे कि ये लोग को बिचरे को जो करना है राजनीच से क्या मतलब तो मतलब है कोई चीज नहीं अपना बोलते रहता आप बोलते दीजे चुकी ठीक साथ को कोई लेनत देना थे अच्छा है जब मदब कर रहा है और उन्हों के साथ है बढ़िया है बिचरे को वहां भी जगह मिल कर रहे हैं प्रसांद किसोर इसका मतलब है कि तब न समझे अब वो समझे कि जब इन भी बोल रहा है मतलब तुमको भी जगह नहीं मिलेगा काम करते रहो जो करना करो करते प्रसांद किसोर और नित्यसकुमал की मुलाकाथ भी हुई थी और मुलाकार nova के पृछ दो —दो नहें झाए को पहले तो छुक्ते चुपाते नजर आएं कि उनहोंने पर नहीं किए लेकिन बाद नित्यसकुमार कि हुं कि हैं कि हां उनके प्रसाद किसोर्स हुई है औ दोनों में अच्छी बात्षीर भी हुई है लेकिन उसके कुछ दिन बाद से एक बार फिर से ये तक्रार देखने को मिलने लगी आप इन तमाम मुद्दों पर क्या सोचते हैं हम तक अपने राय कमेंट के जरीए दीचे इसके साथ अगर तक आपने हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब के लिए और आसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहे आईवी चीवी के साथ धन्यवाद लवली इंजिनियरिंग इंटरप्राइजेज में हमारा पता है नाला रोट पटना जानकारी के लिए इन नमबरों पर भी संपर कर सकते हैं 9931-23-09-90 या फिर 9835-06-700-74 पर